हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम Pintucks और Printed Fabric के साथ सबसे Stylish Palazzo Pant का डिज़ाइन बनाएंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम अपने इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें इसमें Pintucks डालनी है। तो ऐसे मैंने अपनी palazzo Pant को कट करके रख लिया है। ये जो डिज़ाइन है ना सिर्फ फ्रंट साइड पे आएगा पैंट की, तो उसके लिए मैंने ये फ्रंट पार्ट लिया है। अब हमने इसे ऐसे उल्टा करके रखा है और एक तरफ से ना इसे ऐसे डायगोनल में हमें फोल्ड कर लेना है और यहाँ पे किनारी की Pintucks लगा लेनी है। तो एक Pintucks हमारी ऐसे लग चुकी है और ये कुछ ऐसे आ जाएगी। अब हमने ना आधे इंच का गैप लेना है और फिर से पैंट को वैसे ही फोल्ड करते हुए यहाँ पे भी किनारे की Pintucks लगा लेनी है। ऐसे ही आधे आधे इंच के गैप पे ना हमें टोटल पाँच Pintucks यहाँ पे लगा लेनी है। तो ऐसे हमने इसमें पांच Pintucks लगा ली हैं। अब हमने ना इसमें लगभग तीन इंच का गैप लेना है यहाँ पे और ऊपर की तरफ भी ऐसे ही चार Pintucks लगा लेनी है। तो ये नीचे वाली Pintucks से तीन इंच के गैप पे ना मैंने दोनों तरफ एक एक कट लगा लिया है। अब हमें इस कट को ना ऐसे फोल्ड करना है और ये भी Pintucks हमारी ऐसे ही डायगोनल शेप में आ जाएगी बराबर तीन इंच के गैप पे। यहाँ पे भी अब हमें किनारे की Pintucks लगा लेनी है। तो एक Pintucks हमने ऐसे भी लगा ली हैं। अब हमें ऐसे ही आधे आधे इंच के गैप पे ऊपर की तरफ तीन Pintucks और लगा लेनी है। तो ये देखिए ऐसे हमने नीचे की तरफ पांच Pintucks लगाई हैं और ऊपर की तरफ चार Pintucks लगाई हैं। अब हमें इसके बीच में ना Printed Fabric स्टिच करना है, तो चलिए वो रेडी कर लेते हैं। तो ऐसे मैंने अपनी प्रिंटेड कुर्ती में से ये फैब्रिक कट किया है। ये लगभग ढाई इंच चौड़ा रखा है मैंने, ये देखिए, और लंबाई में ये बारह इंच लिया है मैंने, ये देखिए। और इसकी उल्टी साइड पे ना ऐसे मैंने पेपर पेस्टिंग भी लगा ली है, ये देखिए। अब हमें ना इसकी दोनों साइड पे ना लेस स्टिच करनी है, तो मैं इस पे ये वाली लेस स्टिच कर रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी लेस इस पे स्टिच कर सकते हो। तो ऐसे रखेंगे फैब्रिक को सीधा और लेस को इसके ऊपर उल्टा, और यहाँ पे ना लेस की इसकी किनारी को दबाते हुए सीधी सीधी सिलाई लगा लेंगे। तो एक तरफ हमने ऐसे लेस को स्टिच कर लिया है। अब हमने दूसरी तरफ भी ऐसे ही लेस को उल्टा रखते हुए ना यहाँ पे हमने सिलाई लगा लेनी है लेस की इस किनारी को दबाते हुए। तो दोनों तरफ हमने लेस को ऐसे स्टिच कर लिया है। अब हमने ना लेस को ऐसे बाहर की तरफ निकालते हुए दोनों तरफ से हमने इसे बाहर की तरफ निकाल लेना है और इस पैटर्न को ना प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेना है। तो ऐसे मैंने पैटर्न की लेस को ना दोनों तरफ से बाहर की तरफ निकालते हुए इसे अच्छे से प्रेस कर लिया है। अब हम इस पैटर्न को अपनी palazzo Pant के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो पैंट को ऐसे सीधा करके रखेंगे और पैटर्न को ना इसके बीच में ऐसे रखेंगे, दोनों तरफ से बराबर मार्जिन लेते हुए, और यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा देंगे।
तो ऐसे हमने इस पैटर्न को ना यहाँ पे स्टिच कर लिया है। अब हमें पैंट की बैक साइड को इसके साथ स्टिच करना है। तो ये वाली साइड को ना हम ऐसे सीधा करके ही रखेंगे, फ्रंट वाली साइड को, और बैक वाली साइड को इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे। ऐसे रखेंगे दोनों को बराबर और यहाँ पे आधे इंच का मार्जिन लेते हुए ना सीधी सीधी सिलाई लगा लेंगे ऊपर तक। तो ऐसे हमने इसे बैक वाले पार्ट के साथ स्टिच भी कर लिया है। अब हमें ना इसमें नीचे अलग से फोल्डिंग का मार्जिन स्टिच करना है। तो इसे नीचे से फोल्ड करने के लिए ना मैंने अपनी सेम Palazzo Pant वाले फैब्रिक से ये एक फैब्रिक कट किया है। ये लगभग तीन इंच चौड़ा है और लंबाई में उतना ही है जितनी हमारी Palazzo Pant की मोहरी है। और इसकी उल्टी साइड पे ऐसे मैंने पेपर पेस्टिंग भी लगा ली है। और इस पैटर्न को ना मैंने एक तरफ से ऐसे फोल्ड करते हुए प्रेस के साथ अच्छे से बिठा भी लिया है। अब हमें ना पैंट के ऊपर इसे ऐसे उल्टा करके रखना है और दोनों को बराबर रखते हुए यहाँ पे आधे इंच का मार्जिन लेते हुए सीधी सीधी सिलाई लगा लेनी है। तो ये वाली सिलाई हमने ऐसे लगा ली है। अब हम इस पट्टी को ना ऐसे पीछे की तरफ फोल्ड कर देंगे यहाँ से और इसे ना यहाँ से अच्छे से प्रेस के साथ बिठा लेंगे और पीछे से इसे ना तुरपाई करवा देंगे। तो अभी मैं आपको इसको तुरपाई करवा के दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे पीछे से तुरपाई भी करवा दिया है और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा ये Palazzo Pant का डिज़ाइन। तो अब हम इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। तो ये देखिए इसे फिटिंग की सिलाई भी लग गई है और देखिए एकदम नया और कितना Stylish हमारा ये Palazzo Pant का डिज़ाइन बन के तैयार हुआ है। तो आप भी ये वाला डिज़ाइन अपनी Palazzo Pant पे ज़रूर ट्राई करें। तो अभी मैं आपको इसको पहन के भी दिखाती हूँ। तो पहनने के बाद हमारा एक खूबसूरत Palazzo Pant का डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको Like और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.